हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो एंड तक देखनी है, आपको ज़रा से भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने जा रहा हूँ YouTube की जो शायद माइट भी आपको पता ना हो। ओके दोस्तों, तो उन सेटिंग्स को आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो क्या वो सेटिंग्स हैं उनको जानने के लिए आपको वीडियो को देखना होगा एंड तक, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, YouTube को सबसे पहले खोल लेंगे। जैसे ही YouTube को खोलेंगे दोस्तों, ओके दोस्तों, दोस्तों सबसे पहली बात तो ये है कि आप किस तरीके से YouTube यूज़ करते हैं। YouTube यूज़ करने के बहुत तरीके हैं, यानी कि कुछ लोग प्रोफेशनल तरीके से यूज़ करते हैं, कुछ लोग प्रोफेशनल तरीके से यूज़ नहीं करते, सिंपली यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये डिसाइड करता है कि आप कितना प्रोफेशनल तरीके से YouTube को यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो मैं एक सेटिंग आपको बताने जा रहा हूँ YouTube की जो बहुत amazing है, एक नहीं बताऊँगा काफ़ी। स्टार्ट करते हैं नंबर वन से। ओके दोस्तों, दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि YouTube पे अगर आपको किसी भी मोबाइल, किसी भी जो वीडियो है उसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप किस तरीके से देख सकते हैं। कुछ लोग वहाँ पे डिस्क्रिप्शन डालते हैं उससे रिलेटेड, तो आप वहाँ पे जाके उसे चेक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कुछ और तरीके। जैसे कि दोस्तों एक सेटिंग आपको मिलेगी, यहाँ पे आपको एक्सप्लोर में जाना है, फिर ट्रेंडिंग में जाना है। ट्रेंडिंग में जाने के बाद दोस्तों हम जाएंगे यहाँ पे सेटिंग में एंड then जनरल में। कल मैंने कुछ आपको सेटिंग्स बताई थी YouTube की, लेकिन मैंने एक सेटिंग नहीं बताई थी जो थी इनेबल स्टेट फॉर नट्स। इसको आपको ऑन कर लेना है। जैसे ही आप ऑन करेंगे इसे, उसके बाद आपको क्या करना है, कोई भी वीडियो आपको चालू कर लेनी है। ओके दोस्तों, जैसे ही वो वीडियो आप चालू करेंगे, ये वीडियो आप चालू करने के बाद आप इस वीडियो से रिलेटेड डिटेल जान पाएंगे। कैसे जान पाएंगे, आपको इसके लिए थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है जिसे बोलेंगे स्टेट्स फॉर नट्स। जैसे इस पर क्लिक करेंगे इस वीडियो से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। ये किस तरीके से है, जैसे कि देख सकते हैं ये शामी है, शामी का सेट के बारे में बता रहा है, सी पी एन बता रहा है, ये वीडियो आईडी बता रहा है, वीडियो फॉर्मेट क्या है। ओके दोस्तों, तो ये सारी डिटेल ये आपको यहाँ पे बताएगा। ओके दोस्तों, ये कुछ चीज़ें आपकी, जैसे डिवाइस, आपकी डिवाइस का नाम दे दिया इसने Xiaomi Redmi Note 5 Pro 9। Okay दोस्तों, और बैंडविड्थ वगैरह ये सारी चीज़ें आपको बताएगा। रेड हैट क्या है या फिर व्यू पोर्ट क्या है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से जान सकते हैं इस वीडियो से रिलेटेड। अगर इनकेस आपको ये काम की है तो वीडियो आईडी वगैरह तो काम की होती ही है, कभी-कभी आपको ज़रूरत पड़ जाती है। फॉर्मेट भी आपके जानकारी का होना चाहिए। ओके दोस्तों, ये हुई सेटिंग नंबर एक। अब चलते हैं दूसरी सेटिंग की ओर। ओके दोस्तों, दूसरी सेटिंग ये है दोस्तों, आप YouTube एप्लीकेशन पे बहुत सारी चीज़ें सर्च करते हैं। कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं, कुछ चीज़ें बुरी होती हैं, यानी कि कुछ आपके लिए अच्छी होती हैं लेकिन दूसरों को पसंद नहीं आते, यानी कि वल्गर कंटेंट आप सर्च करते हैं। लेकिन दोस्तों उस कंटेंट को आप हाइड करते हैं कि नहीं या फिर हिस्ट्री को डिलीट करते हैं कि नहीं, ये आप पे डिपेंड करता है। दोस्तों जैसे ही आप लाइब्रेरी की तरफ जाते हैं, यहाँ पे आपको इस तरीके से हिस्ट्री आपकी दिख जाती है। ओके दोस्तों, पूरी हिस्ट्री की आपने क्या क्या सर्च किया है, और ये हिस्ट्री एक लिमिट तक जाती है यहाँ तक। उसके अलावा यहाँ पे हिस्ट्री का एक ऑप्शन है, ये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ओके दोस्तों, तो इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, इस हिस्ट्री को टाइम टू टाइम डिलीट कर सकते हैं या थ्री डॉट पे जाकर। ओके दोस्तों, हिस्ट्री कंट्रोल पे जाना है और clear watch history, clear search history आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप कर सकते हैं, लेकिन इनकेस आप चाहते हैं कि ये हिस्ट्री सेव ही ना हो, तो सेव का कहने का मतलब है जैसे ही जैसे आप देखते जाएँ वो चीज़ यहाँ पे शो ना हो, तो आप क्या कर सकते हैं, pause watch history, pause search history, इस पर क्लिक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और अपनी एक्टिविटी को मैनेज करने के लिए या मैनेज ऑल एक्टिविटी में आप जा सकते हैं। ओके दोस्तों, बहुत अच्छी सेटिंग है ये, यूज़ करके ज़रूर देखिए, काफ़ी अच्छी सेटिंग है ये। ओके दोस्तों, अब दोस्तों आप कोई भी वीडियो जब YouTube पे देखते हैं तो उसके लिए सबसे अच्छी चीज़ चाहिए होती है उसकी क्वालिटी। आप क्वालिटी मेंटेन करना जानते होंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नहीं जानते हैं। ओके दोस्तों, तो अब क्वालिटी आप किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, चलिए पहले एक काम करते हैं, इस नट्स वाले ऑप्शन को बंद कर देते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट पे जाते हैं। थ्री डॉट पे जाने के बाद आप क्या कर सकते हैं, क्वालिटी मेंटेन कर सकते हैं अपनी वीडियो की। 144 pixel, 240, 360, 480 and so on. Okay दोस्तों, ये लेकिन ध्यान रखिएगा, जितनी अच्छी स्पीड होगी उतना ज़्यादा आपका नेट फूकेगा, तो ध्यान रखें वाईफाई यूज़ कर रहे हो तभी ये ऑप्शन को आप यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं कि अपने मोबाइल से यूज़ करना तो कर सकते हैं, लेकिन आपका डेटा बहुत फूकेगा। ओके दोस्तों, लेकिन क्लैरिटी भी उतनी ही अच्छी आपको शो होगी। ये थी हमारी सेटिंग नंबर तीन। ओके दोस्तों, सेटिंग नंबर चार पे जाते हैं। थ्री डॉट पे आपको फिर से आना है। दोस्तों इन केस आपको लगता है कि आप वीडियो की वीडियो को स्किप करना चाहते हैं, यानी कि टेन, टेन सेकेंड स्किप करना चाहते हैं, ट्वेंटी सेकेंड स्किप करना चाहते हैं, इसके लिए मैं एक सेटिंग आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। आपको यहाँ पे डबल डॉट करके आप चीज़ें चेंज कर सकते हैं। लेकिन एक सेटिंग मैंने आपको बताई थी जो कि मैं आपको चलो दोबारा बता देता हूँ दोस्तों। आपको यहाँ थ्री डॉट पे जाना है, थ्री डॉट पे जाने के बाद सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाने के बाद जनरल पे जाना है, एंड then आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके डबल टैप टू सीक करके यहाँ सेटिंग्स आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये मैं आपको एक नई चीज़ बता रहा हूँ, अगर इनकेस आपको वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करना है तो आप क्या कर सकते हैं, वीडियो को खोलिएगा, सेटिंग में जाइएगा और यहाँ पे आपको एक चीज़ मिल जाएगी प्लेबैक स्पीड। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप स्लो स्पीड कर सकते हैं और फास्ट स्पीड कर सकते हैं। नॉर्मल पे अभी ये चल रही है, आप जैसे ही वन पॉइंट टू फाइव पे कर देंगे वीडियो फास्ट फॉरवर्ड होना स्टार्ट हो जाएगी।
देखा दोस्तों, तो अब ये फास्ट फॉरवर्ड होना स्टार्ट हो जाती है। ओके दोस्तों, ये थी हमारी सेटिंग नंबर चार। ओके दोस्तों, एक और सेटिंग के बारे में बता दूँ दोस्तों, यहाँ पे थ्री डॉट के बगल में एक आइकन देखने को मिल रहा होगा आपको। ये वाईफाई की तरह यूज़ होता है, वाईफाई तो नहीं है लेकिन ये यूज़ होता है मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए आपकी टीवी को। ओके दोस्तों, जैसे कि बात आपके पास स्मार्ट टीवी है तो आप क्या कर सकते हैं, सेम वाईफाई नेटवर्क पे होने पे आप इसको ऑन कर दीजिएगा और आपकी ये चीज़ जो भी है ये कनेक्ट हो जाएगी आपकी टीवी से, और आप जो भी चीज़ आपके मोबाइल में देखेंगे वो आपकी टीवी में आपको शो होगा। ये सेटिंग बहुत कम लोगों को पता है क्योंकि स्मार्ट टीवी हर किसी के पास नहीं होता है, तो ये सेटिंग होती है इसलिए। ओके दोस्तों, तो पांच जो सेटिंग मैंने आपको बताई बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आप इनको डेली यूज़ में यूज़ कर सकते हैं इनकेस अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।